इजूकेशन के फील्ड से नहीं हूँ, मैं एक कलाकार हूँ, एक आर्टिस्ट हूँ, एक क्रेटिव इंसान हूँ और आप लोग बहतर जानते हैं एजूकेशन के बारे में, इतने साल से आप एजूकेशन चला रहे हैं पिछले कुछ साल से मेरा अनुभव हुआ है, चूँके मैंने कुछ फिल्में की हैं, एक फिल्म थी तारे जमी पर, और अभी हाली में मेरी जो फिल्म आई है, त्री इडियेट्स, ये दोनों फिल्में एजूकेशन के टॉपिक पर हैं, तो लहाजा इस वज़े से मैंने काफ सही बोल रहा हूँ, गलत बोल रहा हूँ, लेकिन मेरे कुछ विचार हैं जो मैं आपके सामने रखना चाहूंगा, एजूकेशन से जो, जिनका संबंद है, और वो ये के सबसे पहले तो हर बच्चा खास होता है, ये मैंने डिस्कवर किया अपने रिसर्च में, हर बच्चा खास होता है, हर बच्चे में हमारी तरह, आपकी तरह और हर बच्चे में कुछ नकुछ काबलियत होती है, कुछ नकुछ कमजोरी होती है, मुझ में भी कमजोरी है, काबलियत है, आप में भी कुछ नकुछ काबलियत और कमजोरी है, और हर बच्चे में कुछ नकुछ कमजो गभीता हिए उसका क्या दिल चाहता है? उसे किस चीज में खुशी मिलती है? वो हमें उसको help करना है कि हम उसको डून सके? और उसमें हमें support करना है? और जो उसकी कमजोरी है, उसमें हमें उसको support करना है. मुझे अकसर education meeting institute मुझे बुलते कि हम हमारे स्कूल में सारे बच्चे पास होते हैं, या हम ज बोर्ड इग्जाम में उसमें हमारे सारे बच्चे पास होते हैं। मुझे एक सवाल पूछता है, कि हमारे कितने बच्चे खुश हैं। सबसे बड़ा सवाल मेरे ने ह हूँ था है dat रहा है। और वो जो happiness quotient है ना, वो मेरे लिए सबसे एहम है, क्योंकि देखिए पढ़ाई लिखाई तो हम सीखी लेते हैं, जब मुझे कोई चीज सीखी नहीं होती है, तो मैं कुछ न कुछ करके सीखी लेता हूं, हमारी film Three Idiots, जब रिलीज होने वाली थी, रिलीज से पहले हमने कई screenings रखे थे, test screening जिसमें के हम audience जैसे आप लोग है, उनको बलाते हैं, film दिखाते हैं, उनसे पूछते हैं के film कैसी लगी, ऐसे एक test screening हमने किया था, बंबई में एक factory में कारीगर लोग काम करते हैं, तो करीब 25-30 कारीगर आये थे, उस screening में, screening के बाद, उनका एक कारीगर था, उसने मुझे से ये पूचा, आप लोगने फिल्म देखी है, Three Idiots, उसमें, उसने मुझे एक सवाल पूचा, जो बहुत कमाल का सवाल था, उसने मुझे ये सवाल पूचा के सर, picture के अंत में हमें पता लगता है के आप तो रंचोड़दास थे ही नहीं, रंचो तो थे ही नही आप, तो certificate तो आपको मिला नहीं, वो तो जावेद जाफरी को मिल गया, तो आप इतने बड़े scientist कैसे बन गए, इतने बड़े patrons, 400 patrons, जापानी लोग आपके पीछे पड़े हैं, तो आपको certificate तो मिला नहीं, तो आप इतने बड़े scientist कैसे बन गए, बहुत ही एहम सवाल है ये कि जब मैं exam के लिए रट के, जवाब देता हूँ, और वो जवाब में मुझे number मिलते हैं, और मैं pass हो जाता हूँ, तो मेरे हाथ में एक परचा आता है, जो मुझे कहता है कि मैं पड़ा लिखा हूँ, लेकिन वाकई मैं पड़ा लिखा हूँ या नहीं, ये अभी तक मुझ चाहते हैं कि आपको मिले, विद्या मिले आपको, तो फिर वो कागज का माइने कुछ होता नहीं है, तो मैंने उसको जवाब में दो सवाल पूछे, मैंने बोला उसको कि भाईया, आपको क्या लगता है, मैं अच्छा एक्टर हूँ, उसने बोला हाँ, देज भर में आप, स नहीं है, जो मुझे बोलता है कि मैं अच्छा एक्टर हूँ, मैंने फिर उससे एक सवाल पूछा, कि आप, मैंने सुना, आप बहुत अच्छे कटर हैं, आपके जो बॉस मुझे बताते हैं, कि आप उनके में कटर हैं, और आपकी बड़ी इज़त करते हैं वो, आपके अप कोई परचा है, सर्टिफिकेट है, जो मुझे बताता है कि आप कटर हो, उसने बोला नहीं सर, तो मैंने बोला आपका जवाब को इधर ही मिल गया, एजुकेशन इस बियॉंड मार्क्स, एजुकेशन इस बियॉंड ग्रेड्स, एजुकेशन इस वाट यू लर्न, और मेरी इच्छा है कि हिंदुस्तान में हम एजुकेशन को इस नजरिय से देखें, कि हम अपने बच्चों को वाकई शिक्षा दें, और शिक्षा हम खुशी से दें, क्योंकि शिक्षा में सिर्फ ग्यान नहीं होता, शिक्षा में एक और चीज़ मिली भी होती है, वो ये है कि हम अ दूसरों के बारे में ध्यान रखें, आगे चलके वो किसी के चहरे पे मुस्कराहट ला सकें, आगे चलके वो किसी की मदद कर सकें, इस इस वाट वी शुट डेवलप और चिल्रेन, ये मेरी फीलिंग है, मैं जहां भी देखता हूँ, ये मेरे साथ भी हुआ है, जब मैं छ अरे, फर्स नी आया, डांट पड़ती उसको, जो बुलता है, मैं टेंट आया तो उसकी तो हालत ही बुरी हो जाती, बच्चे को लगता है, यार ये फर्स आना बड़ा ज़रूरी है, उसको रेस में हम पुछते हैं, तो मेरेस में फर्स आयके एक सेकंड आया, इसमें हम उस चिला रहे हैं, बेटा भागो, मतलब नीबू लेके भागो, तो उसमें होता क्या है, कि बच्चे को लगता है, ये बड़ा ज़रूरी है, मेरे पेरिंट्स को, हमेशा मेरे पेरिंट्स मुझे एकी सवाल पूछते हैं, मैं फर्स आयके नहीं, उसके जहन में ये बात बैढ जाती है, कि मेरे को अववल आना है, मेरे को कमपीट करना है, मेरे को बाकी लोग से आगे निकलना है, टीचर्स भी ये सवाल उसको पूछते हैं, आम तोर पे, मेरे साथ हुआ है, होता क्या है, कि जब वो बच्चा 21 साल का होता है, तो वो बड़ा सेल्फिश हो जाता है, औ फिम्मारे सिस्टम ने बनाया है। वो अपनी बारे में सोचता है और किसी के बारे में नहीं सोचता है, क्योंकि यह हमने इसको ट्रेन कि बच्पन से, बच्पन से हमने इसको यही ट्रेन कि कि बेटा, तुम पहले आना, बाकी सब लोग को भूल जाओ। तो जब वो नौजवान बनता है तो उसका नजरियां सुसाइटी की तरफ यही हो जाता है कि भाईया मुझे आगे बढ़ना है by hook or by crook I must succeed I don't care about anybody else मेरा ये दिल कहता है मेरा ये दिल चाहता है कि अगर हम जितने यहां parents हैं adults हैं youngsters हैं जो कल जाके parents बनेंगे अगर हम अपने बच्चों को ये सीख दें जब वो छोटे हैं जब वो घर आए हम उसको ये सवाल पूछें ये नहीं पूछें कि marks कितने मिले उसको ये पूछें कि बिटा आज तुमने किसकी मदद की आज तुमने किसके चेहरे पे मुसकराहट लाई अगर हम उसको ये पूछें तो उसको ये लगेगा कि यार ज़रूरी ये है मेरे parents मुझे हमेशा ये पूछते हैं marks का तो अभी पूछते नहीं वो मुझे ये पूछते हैं कि भाया तुमने किसको help किया आज उसका नजरिया थोड़ा बदल जाएगा जब वो नौजवान जब वो बच्चा नौजवान बनेगा 21 साल का होगा और सारे बच्चे उस उमर के जब 21 साल के होंगे हमारी society change हो जाएगी क्योंकि तब क्योंकि तब हमारी society में ऐसे नौजवान होंगे जो खुद के बारे में नहीं सोच रहे है दूसरों के बारे में सोच रहे है तो मुझे लगता है कि सबसे बड़ी चीज़ जो हमारे education system में मैं देखना चाऊंगा जो मैंने अपने school life में नहीं देखी कि हमको ये एहमियत इस पे दी जा रही है कि हम अपने आसपास के बच्चों को कितना help कर रहे है ये एक बहुत बड़ी तबदिली अगर आ जाए तो मुझे लगता है कि हमारा देश बहुत सुदर सकता है बहुत बदल सकता है